हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में, नए टॉपिक के साथ में, नए लर्निंग के साथ में। तो चालू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है VRM gear box inspection. जो VRM है उसका gear box के इंस्पेक्शन के ऊपर हम बात करेंगे। उसमें गियर्स और टीथ्स के इंस्पेक्शन के ऊपर नहीं बात करेंगे, हम ओनली hydraulic system के ऊपर बात करेंगे। तो चालू करते हैं आज का topic, mill in operation gear box. जब मिल ऑपरेशन में होता है तो gear box में क्या क्या चेक करना है। Check gear box for unusual sound, उसमें कुछ अबनॉर्मल साउंड आ रही है उसको चेक करना है, उसका वाइब्रेशन लेना है, टेम्परेचर्स लेना है, ऑयल लीक्स, कुछ कहीं ऑयल लीक है तो वो चेक करना है, लूज बेस बोल्ट्स, जो VRM का बेस बोल्ट है वो लूज है तो वो चेक करना है, क्रैक्ड स्टिफनेस, उसमें बेस बोल्ट के बाद में स्टिफनेस लगा होता है तो अलाइनमेंट के लिए इधर उधर करने के लिए उसमें स्टिफनेस लगे होते हैं वो, लुब्रिकेशन सिस्टम को चेक करना है, oil pressure, defective pressure gauge, कोई प्रेशर गेज डैमेज है तो वो उसका जो ऑयल का जो प्रेशर है वो कितना है वो चेक करना है। Check high and low pressure filter for oil leaks at housing and pipelines. जो HP and LP line है उसमें जो फिल्टर्स लगे हैं उसको चेक करना है, उसमें कोई ऑयल लीक तो नहीं उसको चेक करना है। Check high and low pressure oil pump for leaks and unusual sound and vibration. जो HP and LP pump है उसमें कोई साउंड है, कोई वाइब्रेशन है, उसमें कोई लीकेज है तो उसको चेक करना है और उसको मॉनिटर करना है, ये रनिंग कंडीशन में देखना है। Check oil tank oil level and status, foaming, dilution water, उसमें कुछ फोम है, वाटर है क्या है उसको चेक करना है, उसका स्टेटस को चेक करना है और उसमें ऑयल टैंक का लेवल चेक करना है। ये जो dilution, foaming, water contamination उसमें मिक्स हो रहा है वो सब हम जब ऑयल एनालिसिस करेंगे तो उसमें पता चल जाता है। Check all pressure and temperature gauge at main gearbox and oil tank to be correct operation range. जो भी हमारा टेम्परेचर और प्रेशर गेज लगे हुए हैं सारे के सारे सेंसर्स वो करेक्ट काम कर रहे हैं, operation CCR as well as field में दोनों बराबर शो कर रहे हैं, सेम रीडिंग शो कर रहे हैं, वो उसको क्रॉस चेक करना है। Example for maintenance routine माग का जो मिल है उसमें माग का जो gear box है उसका जो FLS का आता है माग मॉडल, TTVL और ये सारा मॉडल, तो उसमें हम देखते हैं इसमें क्या है, इस लिस्ट में क्या दिया हुआ है। अगर ये लिस्ट किसी को चाहिए तो मेरे को मैं डिस्क्रिप्शन में अपना mail ID दूंगा, उस पर mail करेंगे तो मैं आपको स्क्रीनशॉट भेज दूंगा, आप उसमें पूरा डिटेल में आप पढ़ सकते हो। इसमें पढ़ाई नहीं देगा। इसमें क्या डेली इंस्पेक्शन में हमको क्या क्या चेक करना है, 1000 रनिंग आवर्स में हमको क्या चेक करना है, 5000 रनिंग आवर्स में क्या चेक करना है, 12,000 में रनिंग आवर्स में क्या चेक करना है और एनी रिक्वायर्ड स्पेशल में क्या करना है, रिमार्क्स, ये इसमें सीट में दिया गया है। ये सारे हम सीट को हम एक्सेल में कन्वर्ट करके हम देख सकते हैं। इसको हम एक्सेल में कन्वर्ट करके मॉनिटर करेंगे तो हम जो हमारा ब्रेकडाउन की फ्रीक्वेंसी उसको हम कम कर सकते हैं, उसको एलिमिनेट कर सकते हैं। तो ये एक इसमें बेस्ट एग्जांपल ये रूटीन मेंटेनेंस है, ये मार्क का FLS का gear box में।
Condition monitoring gear box में हम देखेंगे तो इसमें क्या है, ऑनलाइन मॉनिटरिंग में क्या क्या है और ऑफलाइन चेक्स में क्या क्या चीज़ है वो हमको चेक करना। Major setup bevel planetary gear reducer, जो प्लेनेटरी gear box का ये दिया हुआ है। तो ऑनलाइन मॉनिटरिंग में है वाइब्रेशन हाउसिंग, हाउसिंग का है उसका वाइब्रेशन, वाइब्रेशन बेस फ्रेम का, वाइब्रेशन बीरिंग्स का, टॉर्क इनपुट शाफ्ट। अब जो ये 4 नंबर दिया है इनपुट शाफ्ट का टॉर्क है, 5 दिया मोटर का करंट है, 6 नंबर पे ऑयल प्रेशर एक्सल बीरिंग है, एक्सल बीरिंग का जो ऑयल प्रेशर है वो दिया गया है 6 नंबर पे, और 7 नंबर पे ऑयल टेम्परेचर रिड्यूसर का ऑयल का जो टेम्परेचर उसका है, 7 नंबर पे लाइन में हाइड्रोलिक लाइन में टेम्परेचर दिया गया है। डिफरेंशियल प्रेशर है 8 नंबर पे, डीपी है उसका जो प्रेशर का डिफरेंस है वो कितना है वो। और ऑफलाइन में क्या है, लूब ऑयल एनालिसिस, हमको जो हाइड्रोलिक ऑयल है उसका ऑयल एनालिसिस करना है, उसमें वियर पार्टिकल कंटामिनेशन वो सब देखना है। और checks of oil filters, oil filter को चेक करना है, वो 11 नंबर पे है। 11 नंबर जो यहाँ इसमें दिया है वहाँ पे ऑयल फिल्टर है उसको चेक करना है। टूथ कॉन्टैक्ट पैटर्न 12th number पे टूथ कॉन्टैक्ट पैटर्न, जो हमारा बेवल से फर्स्ट गियर को जाएगा फर्स्ट स्टेज का, तो उसमें हमको उसका टूथ कॉन्टैक्ट चेक करना है, वो कितना मैचिंग कर रहा है उसके हिसाब से उसमें एडजस्ट करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, ये सारे सारे चेक करने होते हैं VRM के अंदर। Condition monitoring, the following vibration base should be checked and recorded regularly. ये जो सारे कंडीशन मॉनिटरिंग ये पॉइंट्स है ये रेगुलर चेक करना है, इसको रिकॉर्ड करना है। RMS value, root mean square value, maximum peak to RMS ratio, जो रूट मीन स्क्वायर वैल्यू होती है, हम जो वाइब्रेशन लेते हैं तो उसमें RMS value आती है और मैक्सिमम पीक वैल्यू है, और मैक्सिमम पीक और RMS का रेशियो जो 0.707 इंटू मैक्सिमम वैल्यू होता है RMS value, और 0.7 इंटू पीक का रेशियो क्या आ रहा है वो सब चेक करना है। तो उससे हमको पता चले, ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कंडीशन मॉनिटरिंग जो वाइब्रेशन एनालिसिस में एक्सपर्ट है उनको ये सारी डिटेल में इसका मालूम है और उसको हम कर सकते हैं। हमारा जो कंडीशन मॉनिटरिंग डिपार्टमेंट होगा वो उसको अच्छे से करेगा। Peaks in spectrum and characteristic frequency of bearing and all gear stresses with harmonic, उसमें जो हार्मोनिक है, जो HZ हमारा जो है उसको हम देखना है सारे बीरिंग्स और उसका गियर्स में सारे स्टेजेस में, जो gear max gear side band around meshing frequency of bevel gear, bevel gear का जो गियर मैश फ्रीक्वेंसी होता है GMF जिसको बोलते हैं उसको हम चेक करना है। और जो हमारा Bearing status indicator as applicable with use sensor and software. जो बीयरिंग का स्टेटस है, हमारा डायलॉग सिस्टम आता है मिल के अंदर, उसको हम उससे भी हम ऑनलाइन कंडीशन मॉनिटरिंग कर सकते हैं। तो उससे हमारा बीयरिंग का और गियर का स्टेटस हमको पता चल सकता है। To interrupt changes in it is very helpful to record in parallel operation data such as production rate, power and speed of drive. तो ये है पैरेलल है प्रोडक्शन रेट, हमारा जो TPD है, TPH है, पर आवर का हमारा जो प्रोडक्शन है उसको भी इफेक्ट करेगा पैरेलली, और पावर को भी उसको भी इफेक्ट करेगा। तो ये सारी चीज़ें हमको कंडीशन मॉनिटरिंग हमारा प्रॉपर रहेगा तो हमारा अच्छा रहेगा। कंडीशन मॉनिटरिंग क्या होता है? सपोज हमारा हेल्थ है, हम 6 मंथ में ईयरली में वंस हम चेकअप करवाते हैं, body checkup, full body checkup करवाते हैं। क्यों करवाते हैं? इसलिए करवाते हैं कि हमारी बॉडी में कोई प्रॉब्लम है तो उसको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसको ट्रीटमेंट ले सकते हैं। सपोज युवराज सिंह को हार्ट का कैंसर हुआ था, युवराज सिंह को जो कैंसर हुआ था उसने क्या है वो फुल बॉडी चेकअप करवाता था, तो उससे फर्स्ट स्टेज में उसको मालूम चल गया उसके बॉडी में कैंसर है, तो उसने क्या किया, फास्ट रिकवरी किया। उसने 2011 का अगेन वर्ल्ड कप खेला, उसमें विन हुआ। तो क्या इसमें क्या है, वो कंडीशन मॉनिटरिंग भी सेम है, हम अपनी इक्विपमेंट है उसका हेल्थ चेकअप करते हैं टाइम टू टाइम, वही एक थिंग है जिससे कि हम उसको ब्रेकडाउन से उसको बचा सकते हैं। नेक्स्ट है कंडीशन मॉनिटरिंग का ही नेक्स्ट पार्ट है। इसमें देखेंगे एग्जांपल है side bend indicating single bolt tooth damage. इसमें एक फोटो दिखाया गया है गर्द गियर का, सॉरी gear box का इनपुट बेवल का। इसमें आप देखेंगे तो उसका एक टूथ डैमेज है। इसमें आपको गियर मैक्स फ्रीक्वेंसी दिखा रहा है 145 हर्ट्ज और speed of the damage wheel है 7 हर्ट्ज। तो ये हमको साइड बैंड से हमको पता चल रहा है कि भाई हमारा डैमेज है। ये सारी जो कंडीशन मॉनिटरिंग का जिसको अच्छा नॉलेज है, गुड एक्सपीरियंस है, वो उसको अच्छे से हमको बता सकता है। वो हम चेकअप करेगा रेगुलर जो पीरियड है उसमें चेक करेगा तो हम उसको एक बड़े ब्रेकडाउन से प्रिवेंट कर सकते हैं। ऑयल ये जैसे डैमेज हुआ तो उसमें फर्स्ट ऑयल एनालिसिस में हमारे पार्टिकल्स आए होंगे छोटे छोटे, फिर हम ऑयल एनालिसिस बराबर करें तो उसमें आएगा। क्या होता है कि कई बार हम ऑयल सैंपल लेने का भी एक पॉइंट होता है, उस पार्टिकुलर पॉइंट पे हमने सैंपल नहीं लिया तो हमारा गड़बड़ रिजल्ट आएगा। तो उसके ऑयल एनालिसिस के ऊपर भी मैं प्लानिंग कर रहा हूँ वीडियो बनाने की, वो बहुत अच्छा डिटेल में वीडियो हम बनाएंगे उसके ऊपर भी। Gear box monthly inspection, clean the filter, look for metallic particles. जो उसमें फिल्टर्स होते हैं उसको चेक करना, उसमें कुछ मेटालिक पार्टिकल है उसको देखना है। Check vibration reading for trends, जो वाइब्रेशन रीडिंग है उसका ट्रेंड को चेक करना है, उसको एनालिसिस करना है, उसके ऊपर में हमको वर्कआउट करना है। इसमें आपको दिखाया गया है 4-3 फोटो में, ये सब देखना है।
इसमें मेटल पार्टिकल वाइब्रेशन ट्रेंड दिखाया गया है, इसको हम देख सकते हैं। Gear box monthly inspection, इसी में हम देखेंगे तो रिमार्क्स क्या है, access to this point is difficult in some gear box types. जो ये पॉइंट दिया गया रेड मार्क में, उसको एक्सेस करना बहुत डिफिकल्ट होता है कुछ gear box में। Check the internal coupling with endoscope और मिरर। ये इंटरनल कपलिंग होता है, इसको इंडोस्कोप और मिरर से हम चेक कर सकते हैं। इसको चेक करना ज़रूरी है। इसको चेक करेंगे तो हमको ये गियर कपलिंग अभी मॉडिफाई हो चुके हैं gear box, बट कहीं में गियर कपलिंग है, कहीं में कनेक्शन फ्लेंज होता है पिन के उसमें है, अभी और लेटेस्ट मॉडल आ चुका है, तो वो सारे अलग अलग मॉडल हैं। उसमें हम ये जस्ट एक एग्जांपल के लिए दिया गया है। If it shows marks like a in the picture, damage और is evident and it must be replace. इसमें डैमेज दिखाया गया, इसमें जो टूथ का है वो वियर हो चुका है, तो उसको मस्ट है रिप्लेस करना है। gear box का मंथली इंस्पेक्शन में ही क्या है, इसमें ऑयल एनालिसिस के ऊपर इसमें बताया गया है। इसमें क्या बताया गया है कि जो हमारा सम्प है उसके अंदर में एक मैग्नेट डाल के उसको घुमाना है। साइड में इंस्पेक्शन डोर होता है, उसको खोल के उसमें मैग्नेट घुमाना है, उसमें अगर मेटल पार्टिकल आ रहा है अगर मैग्नेट में, तो उसको चेक करना है। तो inspection take oil sample और उसमें 100 ml का ऑयल सैंपल लेना है और उसको चेक करना है, उसको टेस्ट करना है ऑयल एनालिसिस को, तो उससे हमको पता चल जाएगा कि इसमें कंटामिनेशन का क्या लेवल है। Monthly service lubrication, check the oil level in the hydraulic unit and top up if necessary. जो hydraulic सिस्टम उसमें ऑयल लेवल को चेक करना, उसमें टॉप अप करना है इफ अगर नेसेसरी है तो। रिड्यूसर में, सिलेंडर्स में और सेपरेटर में, तीन जगह पे हमको hydraulic सिस्टम होता है, इन तीनों में हमको डालना है। एज जो gear box है उसमें 320 यूज़ कर रहे हैं या 460 यूज़ कर रहे हैं, जो भी आप रिकमेंडेड ऑयल है वो यूज़ कर रहे हो। सिलेंडर में 68 यूज़ कर रहे हैं या 46 यूज़ कर रहे हो, whatever recommended hydraulic oil है। और सेपरेटर में एज स्पेसिफाइड है उसमें कौन सा यूज़ कर रहे हो, वो जो भी OEM ने दिया है उसको हमको फॉलो करना है। Check the oil level in the hydraulic system if mill has a recirculation system. पर मिल में hydraulic टैंक में रिसर्कुलेशन सिस्टम है तो उसको ऑयल लेवल को चेक करना है। Ensure that the whole system is clean and tight. जो भी पूरा hydraulic सिस्टम है वो should be clean and tighten, उसमें कोई लीकेज नहीं होना है कुछ भी, क्योंकि वो हाई प्रेशर में चलेगा, वहाँ पे अगर हल्का सा लीकेज है तो उसके पास में ज़्यादा लॉस है। Look for a leak and retighten if necessary. अगर लीकेज को देखना है उसको टाइट करना है अगर नेसेसरी है तो। क्लीन और change the oil and filters, जो ऑयल और चेंज फिल्टर है उसको चेंज करना है, एयर फिल्टर और ऑयल फिल्टर उसको क्लीन कर सकते हैं और चेंज करना है। चेंज करने का नेसेसरी है तो चेंज करना है और क्लीन भी कर सकते हैं उसको।
Take oil sample for each roller और from the tank and send it to be analyse for viscosity. Oil का विस्कोसिटी 40 डिग्रीज पे कितना है और 100 डिग्रीज पे कितना है उसका विस्कोसिटी, वो चेक करना है। विस्कोसिटी डाउन हो रहा है तो मतलब उसका हम 320 क्या एक विस्कोसिटी है उसका, तो उसको हम लो विस्कोसिटी का हो गया तो हमारे को ऑयल की फिल्म है वो जो थिकनेस है वो कम आएगी, तो उसकी वजह से हमको प्रॉब्लम आएगा। कंटामिनेंट्स, टोटल एसिडिक नंबर 10 क्या होता है, और वाटर कंटेंट, उसमें अगर हमारा जो ऑयल में कुछ वाटर मिक्स हो रहा है तो उसको चेक करना है। वाटर भी एक बड़ा डेंजरस गाय है उसमें। ऑयल लेवल पॉलिशेस के मिल में oil level, check the oil level of the rollers bearings, use है स्पेशल रोड, एक स्पेशल रोड यूज़ करके टॉप से उस रोड को डाल के उसका ऑयल लेवल चेक कर सकते हैं। और ये क्या था, पॉलिशेस की मिल में 200 से 300 mm होता है from bottom of lateral cover, जो बॉटम से टॉप की तरफ में जो है उसमें 100 200 ml तक होता है वो, तो स्पेशल रोड से उसको मेजर करते हैं। करेक्टरिस्टिक्स क्या होता है, the rollers move independently from each others. Roller होता है एक दूसरे से अब इंडिपेंडेंटली मूव करता है, उसमें कोई ड्राइव नहीं होता है रोटेट होने के लिए। वो ओनली टेबल पे जो मटेरियल आएगा उस टेबल का जो मटेरियल और रोलर के बीच में फ्रिक्शन फोर्स लगता है, उस फोर्स की वजह से वो मूव करता है। They are installed with pre-tensioned bearing since the thermal expansion will provide the clearance needed for the operation. Operation के लिए क्लियरेंस नीड होता है, उसको थर्मल एक्सपेंशन के लिए प्रोवाइड किया जाता है। The lubrication is provided by a bath और ए ऑयल सर्कुलेशन सिस्टम। उसमें ऑयल सर्कुलेशन भी हो सकता है टैंक के थ्रू, और उसमें बाथ यानी कि टब, उसमें जो उसकी कैपेसिटी के हिसाब से ऑयल टॉपअप किया जाता है वो उसमें पॉसिबल है। दोनों चीज़ें पॉसिबल है, वो जैसा भी है उस सिस्टम के हिसाब से देख सकते हैं। The grinding force allow a movement in 3 freedom degrees. तीनों डायरेक्शन में हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल और एक्सियल, तीनों डायरेक्शन में उसमें मूव करने की फ्रीडम होती है। Oil level in Loesche mill. Each roller is independently supplied with the via a pump in a cabinet remote from the mill. जो हर जितने 3 रोलर्स का है 56 + 3 + 3 या 56 + 3 है, जो भी VRM का आपका लोशे का स्पेसिफिकेशन है, क्लिंकर है, cement है, रो मिल है, जो भी उसमें है, तो उसके हिसाब से हमको देना है। उसमें हर पंप के थ्रू इंडिविजुअल रोलर में जाता है, 3 रोलर है तो 3 रोलर में जाएगा। 4 section pumps of greater capacity remove the oil thus maintaining a constant level in each roller. उसमें ईच रोलर में कैपेसिटी को मेंटेन करना है। In addition visual inspection of the return oil is possible via slide glasses in the cabinet. उसमें रिटर्न ऑयल आ रहा है तो उसको भी चेक करना है।
Oil level FLS का मिल में ऑयल लेवल कैसे चेक करते हैं, FLS की जो कोल मिल के बारे में इसमें दिखाया गया है। Before checking the oil level, start up the recirculation pump and heating system in order to raise the temperature of the oil to normal operation temperature. System को चालू करने से पहले हीटिंग टेम्परेचर के लिए ऑयल टेम्परेचर को हीट करने के लिए हीटिंग सिस्टम होता है, उसको चालू करना है और पंप को चालू करना है। Turn the roller to position the fill hole at, fill hole होता है उसको 30 to 45 degree तक हॉरिजॉन्टल लाइन से मूव करना है। Clean the area of drain hole and loose the screw cap. जो जहाँ से ऑयल टॉपअप करना है उसको लूज करना है, उसको देखना है कि उसमें क्या है। When the oil is tank is almost operational temperature, take out the drain cap and start up the pump. When the oil reaches the hole, stop the pump and put the drain cap again. जब पंप चालू करते तो ऑयल वहां तक पहुंचेगा, उसके बाद में उसको ड्रेन कैप को अगेन लगाना है। Fill the tank up to maximum level specified, उसमें जितना भी मैक्सिमम लेवल है स्पेसिफाइड दिया गया उस तक उसको फिल करना है। Turn the roller in order that the fill hole is 30 degree below the horizontal line. If the oil is not reaching the hole, level is low and should be refilled. और उसको 30 डिग्री तक रोल किया है तब भी उसके बाद में ऑयल नहीं आ रहा है तो उसको रिफिल, उसमें ऑयल लेवल लो है उसको रिफिल करना है। एटॉक्स रोलर कैरेक्टरिस्टिक्स, इसमें एटॉक्स का जो मिल होता है उसके ऊपर रोलर का जो क्या क्या पार्ट्स होते हैं उसमें दिखाए गए 31 से 55 तक 15 पार्ट्स इसमें दिखाए गए हैं। Intermediate ring, wear liner, thread and tension rod. जो थ्रेड एंड टेंशन रॉड क्या होता है कि ये जो आपका 33 दिखाया गया है, आपका जो रोलर है, रोलर का हब है, उसके ऊपर में हम वियर लाइनर लगाते हैं, वियर वाले, क्योंकि हमको डायरेक्ट हम रोलर को वियर नहीं कर सकते, हमको उसमें वियर प्लेट लगा, वियर लाइनर लगे रहते हैं। तो वियर लाइनर को टाइटन करने के लिए, उसको उसमें कसने के लिए, उसमें फिक्स करने के लिए एक रोड होती है जो रोलर के एक साइड से दूसरे साइड तक निकलती है। उसके दोनों साइड में जो होता है फिक्सेशन पीस होता है 37 जो दिखाया गया है, और फिक्सेशन पीस होता है उससे वो फिक्स होता है रोलर। तो ये इसमें दिखाया गया शाफ्ट और thread and bolt, centre piece, इसमें सारा चीज़ दिखाया गया है। इसमें 47 और 48 है, वहाँ से हमारा जो हाइड्रोलिक ऑयल और seal air pressure, seal air, वो सब यहाँ से इंटर होता है 47 48 से। तो ये है। और 39 जो है अपना क्या नाम है, हर रोलर को सेंटर में, उसमें सेंटर में एक पीस, सेंटर पीस होगा। सेंटर पीस में उसको तीन रोलर है सपोज मिल के अंदर, तो तीनों रोलर को वहाँ सेंटर में कनेक्शन फ्लेंज होता है, वहाँ पे वो कनेक्ट होता है। उसमें हाइड्रोलिक नट और ये सारे पार्ट्स आप देख सकते हैं, इनको पढ़ सकते हैं। तो इसके बेस पे इसी टाइप ये रोलर का स्पेसिफिकेशन है पूरा। जो हमारा 55 दिखाया गया है आउटर कवर, उसके पहले 53 54 दिखाया गया है। वहाँ पे क्या है, कॉन वेव, कॉन कॉन्वेव कॉन्वेक्स टाइप की एक होती है, तो उसमें क्या है मेल फीमेल टाइप का वो जो फिक्स होता है वहाँ से क्या है सी लेयर बाहर निकलता है। वहाँ गैप हमको लास्ट वीडियो में हमने जैसे बताया कि 3 mm, तो 3 mm से ज़्यादा नहीं होना। उसके लिए हमको एंड पे जो एंड में जो कवर रहेगा वहाँ पे उसको बीरिंग से रहता है, जो अपना जनरल टाइप का बीरिंग रहता है, उस बीरिंग को पीछे से टाइट करना होता है। वो सील प्लेट लगी होती है, उसको हम उसके हिसाब से उसको एडजस्ट करके उसको गैप को कम करते हैं। तो ये चीज़ है, इसको हमको ध्यान रखना है। Atox roller damage due to contamination, contamination की वजह से रोलर डैमेज हुआ है उसमें, उसके बारे में इसमें दिखाया गया है। केज बीरिंग जोन, तो उसमें cage, rolling element, external track, internal track, cage, internal track, contact zone, assembly of the steering ring and bearing, cage, internal crack, ये सब दिखाया गया है। इसमें कंटामिनेशन की वजह से डैमेज हुआ है उसका रोलर का जो बीरिंग है उसमें क्या होता है कि हमारा जो सी लेयर है वो बराबर नहीं जा रहा है, वहाँ से डस्ट इंटर होके वो कंटामिनेशन ऑयल के अंदर मिक्स होगा तो वो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। सी लेयर का मेन पर्पज है कंटामिनेशन उसके अंदर इंटर ना हो, डस्ट फ्री एनवायरनमेंट रखने के लिए उसको यूज़ किया जाता है। Hydraulic systems, check the pressure and temperature against normal operation values. जो नॉर्मल ऑपरेशन के लिए जितना टेम्परेचर और प्रेशर होना चाहिए वो चेक करना चाहिए, वो नॉर्मल चल रहा है नहीं चल रहा है। हिस्टोरिकल मेजरमेंट, उसका प्रीवियस डाटा को भी हमको रखना चाहिए कि ये इंक्रीजिंग ट्रेंड है कि डिक्रीजिंग ट्रेंड है कि स्टेबल ट्रेंड है, वो उसको हमको मेजर करना चाहिए। Listen the abnormal noise in the system, hydraulic system उसमें कोई अबनॉर्मल नॉइस तो नहीं आ रहा है, उसको चेक करना है। Check for leaks in the hydraulic pumps, किसी भी पंप में कुछ लीक तो नहीं, उसको देखना है। Assure that the cooling system is clean and does not have internal or external leakage. जो कूलिंग सिस्टम है क्लीन है और इंटरनल और एक्सटर्नल कोई लीकेज इसमें नहीं है, वो देखना है। Clean or change the filter element according to the condition, condition के हिसाब से उसका फिल्टर को क्लीन और चेंज करना चाहिए, उनको उसके जो कंडीशन क्या है उसको देख के हमको करना चाहिए। Check the breather filters, clean or replace them accordingly to the condition, condition के हिसाब से उसको चेक करना है, उसको रिप्लेस करना है ब्रीदर को। Check the pressure of the accumulator compare to the nominal pressure, जो अक्यूमुलेटर का प्रेशर है वो उसको कंपेयर करना है नॉमिनल प्रेशर में, उसमें नॉमिनल में कितना प्रेशर है और अभी कितना चल रहा है वो हमको देखना है। Hydraulic system, it is difficult to find the source of the failure in the hydraulic system. Hydraulic system में सोर्स ऑफ फेलियर को फाइंड करना इतना ईजी नहीं होता है, डायग्नोस नहीं करेंगे उसको प्रॉब्लम को तब जब तक हम उस पर RCFA नहीं करेंगे, फिर क्यों हो रहा है वाई वाई एनालिसिस नहीं करेंगे, तब तक हमको प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना थोड़ा मुश्किल होता है। Concern the schematic Diagram. Isolate the individual part and check whether the failure still occurs. एक एक को बंद करके उसमें चेक करना होता है। Clean the installation to facilitate the detection of new leakage. जो भी अभी एग्जिस्टिंग लाइन जो डाला हुआ उसको अच्छे से क्लीन करना है, जिससे हमको पता चलेगा कि कहाँ पे लीकेज है। Hydraulic system, maintain the environment of the hydraulic system clean. तो hydraulic सिस्टम का एनवायरनमेंट है उसको क्लीन मेंटेन करना चाहिए। इसको hydraulic सिस्टम के बारे में एक्सपर्ट बोलते हैं कि जैसे कि ह्यूमन का हार्ट का ऑपरेशन होता है उसी टाइप से हाइड्रोलिक इक्विपमेंट में वर्क करने टाइम में उतनी ही क्लीनिंग ज़रूरी होती है, उतना ही क्लीन एनवायरनमेंट की ज़रूरत होती है जितना कि ह्यूमन का हार्ट का ऑपरेशन होता है। It is the heart of the that equipment. Heart में हमारा ब्लड सर्कुलेशन होता है, वैसे ही ऑयल एक ब्लड होता है उस इक्विपमेंट के लिए। अगर ऑयल सर्कुलेशन बराबर नहीं है तो आपका फ्रिक्शन बढ़ेगा, फ्रिक्शन बढ़ेगा तो वियर रेट बढ़ेगा और वियर की वजह से आपका सडनली अबनॉर्मल ब्रेकडाउन की फ्रीक्वेंसी इंक्रीज होगी। तो इसको हम एज ए ब्लड हमको सोचना है और वो हमारा पंपिंग सिस्टम है, हार्ट है, उसकी तरह इसको इसके साथ में बिहेव करना है। It's important. Monitor the condition of the oil, specially of the contaminants. Oil का कंडीशन और इसमें क्या कंटामिनेंट्स को चेक करना। Take an oil sample and send it to the supplier and have it check for contaminants, viscosity, total acid number, water content. ये चारों चीज़ों को चेक करना चाहिए। कंटामिनेंट्स में चंक्स गियर है, स्लाइडिंग वियर है, या उसमें रस्टेड है, वाटर कंटेंट है, वो सब चेक करना है। The quality of the oil has a direct influence on the MTBF। जो ऑयल का जो क्वालिटी है वो आपको शो करेगा उसमें mean time between failure क्या है। And the life time of the equipment, equipment का लाइफ टाइम भी वो आपको डिसाइड करेगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। मिलेंगे नए वीडियो में नई लर्निंग के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।